नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है हरी किसोर और स्वागत है आपका मेरे यूप ट्यूप चैनल की सोर टेक टॉक पर दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूँ कि अगर आपको किसी भी सीम को एक से दूसरे कंपनी में पोर्ट कराना है टो पोर्ट मैसेज भेजने के लिए आपको कितने का रिचार्ज करना पड़ेगा चाहे अपको कोई भी सीम है जिसको आपको पोट करना है तो उसको पोट एसमेस भेजने के लिए आपको कितने का रिचार्ज कराना होगा क्योंकि अभी 2022 के शुरुआत में ही जो पोट एसमेस भेजने का जो प्लान था मतलब जो आपको अनलिमिटेट प्लान रिचार्ज करना परता था उस तब जाके आपका port smith जाता तभी आप एक से दूसरे कंपनी में port करा सकते अपने सीम को इसलिए जीओ ने complain कर दिया बोड़ा फोन आइडिया के उपर कि ये बहुत जादा हाई प्राइज पे port smith इनका जाता है बहुत महेंगा प्लां रिचार्ज कराना पड़ता है तो ऐसे में try ने सब का जो port smith मतलब जाता था बहुत महेंगे plan से रिचार्ज कराना पड़ता था तब जाके तो अब उसको बिल्कुल संस्ता कर दिया गया है तो मैं बताता हूँ कि आपको कितने का रिचार्ज कराना होगा तो आपका port SMS जाएगा चाहे आपका सीम ATL, Idea, Boda phone, GO, BSNL किसी का भी हो तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं BSNL का अगर आपके पास BSNL का सीम है तो आप 49 रुपय का रिचार्ज कराओगे और उसके बाद 10 रुपय का एक talk time रिचार्ज कराओगे तब भी आप अगर port SMS भेजना चाहते हो तो चला जाएगा और आपको port code अधर से मिल जाएगा मतलब आपका UPC code मिल जाएगा और आप अपने SIM को एक company से मतलब BSNL से दूसरे में port कराओगे उसके बाद दोस्तों board up phone idea का बात कर लेते हैं पहले आप 155 का unlimited plan से रिचार्ज कराते तब ही आप port SMS भेज कर सकते थे लेकिन अब भी आप सिर्फ 59 के रिचार्ज कराओगे तो आप port message भेज पाओगे और अपने SIM को दूसरे company में port करा पाओगे लेकिन साथ में आपको 10 रुपय का talk time रिचार्ज भी करना पड़ेगा तब भी आपका message जाएगा port SMS जाएगा तो अब जो सबसे महगा था बोड़ा फोन आईडिया का port SMS भेजने वाला plan अब सबसे संस्ता कर दिया गया है आप port SMS सबसे संस्ते रिचार्ज में आप भेज सकते हो तो दोस्तों चाहे आपका SIM बोड़ा फोन और आईडिया का हो तो आप 24 का रिचार्ज करा लेना उसके बाद 10 का रिचार्ज करा लेना और आप port SMS भेज लेना उसके बाद आप port करा सकते हो अगर आप स्मार्टफोन में अपना SIM यूज कर रहे हो तो कम से कम आपको 119 का पहले सकते हो और जी ओ को दूसरे में पोट करा सकते हो लेकिन दोस्तों अगर आप आपके गाउं में कोई भी अगर जी ओ फोन वाला है जो छोटा जी ओ का फोन यूज करता है उसमें आप अपना स्मार्ट फोन वाला सीम लगा दीजिएगा और उसके बाद उसमें सिर्फ 75 र पर बड़े लेक्न दोस्तों याद रखना सब का कंडिशन एक ही है कि आप रिचार्ट जो कराते हो न इससे सिर्फ Πोर टेस में सकते हो और अपना स्वेंब करा सकते हो और आप कोज भी नहीं जाएगा इन सब रिचार्ज पे तो ये बात आप ध्यान रखना लेकिन अगर आ कंपनी से किसी कंपनी में जाओगे तब भी मिल जाएगा तो दोस्तों उमीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ सेयर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तके लिए धन्यवाद जय हिंद